Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। Daily current affairs में आज हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं 9 March 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। हमारे जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उन पर भी आप हमें फॉलो कर लें, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए लेक्चर की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले कल के current affairs को रिवाइज करेंगे, फिर आज के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन था, जन औषधि दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये 7 March को मनाया जाता है। शुरुआत कब से हुई थी इस दिवस को मनाने की? 2019 से। इस बार पांचवा जन औषधि दिवस मनाया गया है। किस राज्य के कडप्पा जिले में 13वीं शताब्दी के मंदिर की खोज की गई है? तो आंध्र प्रदेश में ये खोज की गई है। किस राज्य में एडेनो वायरस नामक एक नया वायरस पाया गया है? तो ये पश्चिम बंगाल में पाया गया है। आट्टुकल पोंगला उत्सव हाल ही में कहाँ मनाया गया है? तो दोस्तों ये तिरुवनंतपुरम में मनाया गया है, यानी केरल में मनाया गया है। भारत के 28वें महालेखा नियंत्रक के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो एस एस दुबे ने संभाला है। 8वें राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सिप्रा दास को सम्मानित किया गया है। हर भुगतान डिजिटल मिशन किसने शुरू किया है? तो आरबीआई ने शुरू किया है। किसने दोस्तों? आरबीआई। आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं। राष्ट्रीय फार्मेसी शिक्षा दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? तो प्रोफेसर एम एल सराफ की याद में मनाया जाता है। तो दोस्तों ये थे कल के current affairs के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। चलिए आज का पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। माणिक साहा किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? तो दोस्तों माणिक साहा जो हैं वो त्रिपुरा के मुख्यमंत्री बने हैं और वो लगातार दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं। उन्हें शपथ किसने दिलाई है? राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य ने। और ये शपथ दिलाई गई है त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला में। दोस्तों जो माणिक साहा हैं वो पहली बार 2022 में विप्लव देव की जगह मुख्यमंत्री बने थे त्रिपुरा के। अगर हम बात करें माणिक साहा के प्रोफेशन की तो दोस्तों वो डेंटिस्ट हैं। इसके अलावा वो त्रिपुरा क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। बात कर लेते हैं त्रिपुरा की। तो दोस्तों कैपिटल क्या है त्रिपुरा की? अगरतला। गवर्नर कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य हैं। दोस्तों मुख्यमंत्री कौन है? डॉक्टर माणिक साहा हैं, अभी डिस्कस किया है। स्थापना कब हुई थी? 21 जनवरी 1972 को। यहाँ के प्रमुख त्योहार हैं खारची पूजा और लाई हराओबा। दोस्तों यहाँ का प्रमुख डांस है गारिया, मसक और सुमानी। नदियां कौन कौन सी हैं फेमस? बुरिया, गोमती और खोबाई। दोस्तों यहाँ पर आप त्रिपुरा की लोकेशन इंडिया के मैप में देख सकते हैं। त्रिपुरा जो है वो मिजोरम, असम और बांग्लादेश से घिरा हुआ है।
अगला क्वेश्चन है, रक्षा मंत्रालय ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और लॉर्सन एंड टूब्रो लिमिटेड से कितने एच टी टी फोर्टी विमान खरीदने का समझौता किया है? तो दोस्तों रक्षा मंत्रालय 70 एच टी टी फोर्टी विमान खरीदा, खरीदेगा एच ए एल और लॉर्सन एंड टूब्रो लिमिटेड से। ठीक है, तो ये जो अभी समझौता है ये हुआ है राजनाथ सिंह के बीच में, जो कि रक्षा मंत्री हैं, और एच ए एल और लॉर्सन एंड टूब्रो लिमिटेड के बीच में। ठीक है दोस्तों, जो 70 एच टी टी फोर्टी विमान होंगे उनकी जो कीमत होगी, उनकी जो लागत होगी वो होगी इकसठ सौ करोड़ रुपए की। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों तीन कैडेट प्रशिक्षक पोत भी खरीद, खरीदे जाने हैं, तो इनकी जो लागत है वो है इकतीस सौ करोड़ की। तो दोस्तों लगभग 9000 करोड़ से अधिक का समझौता हुआ है ये रक्षा मंत्रालय एच ए एल और इसके अलावा टूब्रो लिमिटेड के साथ। ठीक है दोस्तों, एच ए एल की बात कर लेते हैं तो एच ए एल का फुल फॉर्म होता है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। यह एरो स्पेस और रक्षा कंपनी है। 23 दिसंबर 1940 को इसको स्थापित किया गया था। मुख्यालय बेंगलुरु में है। यह रक्षा मंत्रालय के तहत काम करती है। इसने भारतीय वायुसेना के लिए Tejas light combat aircraft, light combat helicopter, उन्नत लाइट हेलीकॉप्टर आदि बना आदि का उत्पादन किया है। यानी कि जो लाइट हेलीकॉप्टर हैं जो बहुत ही वजन में कम होते हैं, उनका उपयोग प्रशिक्षण में किया जाता है। तो ऐसे हेलीकॉप्टर किसने बनाए हैं दोस्तों? एच ए एल ने बनाए हैं। आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि अगर आप मध्य प्रदेश के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो आप मॉक टेस्ट ज्वाइन करिएगा। हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम में है, तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। और दोस्तों ये जो मॉक टेस्ट है हमारे ऐप पर उपलब्ध है, तो ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको daily current affairs का पीडीएफ भी चाहिए तो पीडीएफ मिलेगा आपको हमारे ऐप पर, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मॉक टेस्ट के लिए अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो दोस्तों कूपन कोड यूज करिएगा पी एस हंड्रेड, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यासोसांग उत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो दोस्तों ये मणिपुर में मनाया गया है। कहां पर मनाया गया है? मणिपुर में। तो मणिपुर में पांच दिनों तक चलने वाला यासोसांग उत्सव शुरू हो गया है। यह उत्सव हिंदू मेतेई समुदाय के द्वारा मनाया जाता है। इस दौरान रंग खेलने के अलावा कई सांस्कृतिक और धार्मिक गतिविधियों का आयोजन किया जाता है। मणिपुर के जो प्रमुख त्योहार हैं वो हैं लाई हरोबा, गंग नगई और चिराओबा, योशांग और कांग त्योहार और चुम्फा। ये सभी उत्सव कहाँ के हैं दोस्तों? मणिपुर के हैं। अगला क्वेश्चन है, तेईसवें राष्ट्रमंडल विधि सम्मेलन का शुभारंभ कहाँ हुआ है? तो दोस्तों ये शुरू हुआ है गोवा में।
तो तेईसवें राष्ट्रमंडल विधि सम्मेलन का शुभारंभ गोवा के राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लई जी के द्वारा किया गया है। यह जो आयोजन है ये 5 से 9 March 2023 तक आयोजित किया जा रहा है और इसमें भारत के जो केंद्रीय विधि और न्याय मंत्री हैं किरण रिजिजू और गोवा के जो मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत जी, वो इसमें शामिल हुए हैं। इसमें बावन देशों के 500 प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसमें बेसिक सी बात है कि इसमें विधि से संबंधित, कानूनों से संबंधित चर्चा होगी। गोवा की बात करें तो राज्यपाल कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई है, मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत। अगला क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा में सर्वश्रेष्ठ योगदान के लिए सीबीआईपी पुरस्कार 2022 किसे प्राप्त हुआ है? तो यह पुरस्कार प्राप्त हुआ है भेल को। भेल यानी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। तो इसको सौर ऊर्जा में सर्वश्रेष्ठ योगदान के लिए central irrigation and electricity board पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार जो है जल, बिजली और नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। बात कर लेते हैं भेल की। तो दोस्तों इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी। नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है और इसके अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हैं नलिन सिंघल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया प्रशांत क्षेत्र में सबसे स्वच्छ हवाई अड्डा कौन बना है? तो वो बना है दोस्तों दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो दोस्तों एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के वार्षिक सेवा गुणवत्ता पुरस्कार के एक पार्ट के रूप में दिल्ली एयरपोर्ट को एशिया प्रशांत क्षेत्र में सबसे स्वच्छ एयरपोर्ट का स्थान दिया गया है। इसके अलावा डायल द्वारा संचालित इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे ने 2022 के लिए 40 मिलियन से अधिक यात्रियों को प्रतिवर्ष की श्रेणी में हवाई अड्डा सेवा गुणवत्ता सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार जीता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो दोस्तों भारत की रैंक जो है वो है 108। ठीक है, तो we dam यानी वैरायटीज ऑफ डेमोक्रेसी इंस्टीट्यूट की रिपोर्ट के अनुसार जो भारत है उसकी जो रैंक है चुनावी डेमोक्रेसी इंडेक्स में या इलेक्टोरल डेमोक्रेसी इंडेक्स में, तो वो है 108। इसके अलावा लिबरल डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत की रैंक है संतानवे। ठीक है, तो लिबरल डेमोक्रेसी इंडेक्स जो है उसमें संतानवे रैंक है और इलेक्टोरल डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत की जो रैंक है वो है 108। ठीक है, इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि भारत पिछड़ रहा है और यहाँ पर इसको यानी भारत को चुनावी निरंकुशता की श्रेणी में रखा गया है, यानी कि चुनाव में कुछ कमियां बताई गई हैं भारत के में। दोस्तों भारत जो है वो Tanzania, Bolivia, Mexico, Singapore, Nigeria जैसे देशों की तुलना में काफी नीचे है। लिबरल डेमोक्रेसी इंडेक्स में पाकिस्तान दो स्थान खिसक करके एक सौ छहवें और आईडीआई में एक सौ दसवें स्थान पर आ गया है। दोस्तों इस रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की आबादी का बहत्तर प्रतिशत हिस्सा यानी 5.7 बिलियन जो पीपल है वो चुनावी या बंद निरंकुशता में रहते हैं, जो कि 10 साल पहले 46 से 46 प्रतिशत से अधिक था। अगला क्वेश्चन है, बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है मैक्स वेरस्टैपेन ने। किसने जीता है दोस्तों? मैक्स वेरस्टैपेन ने। तो दोस्तों मैक्स वेरस्टैपेन ने साल की शुरुआत में जो ग्रैंड प्रिक्स होता है बहरीन ग्रैंड प्रिक्स, तो उसको उन्होंने जीत लिया है। यह पहली बार है जब उन्होंने बहरीन में जीत हासिल की है। रेड बुल के जो सर्जियो पेरेज थे वो दूसरे स्थान पर रहे हैं। और दोस्तों ये जो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स है ये फार्मूला वन से रिलेटेड है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, षष्ठीपद चट्टोपाध्याय का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों वह एक लेखक थे, उनका हाल ही में निधन हो गया है। तो प्रसिद्ध बंगाली उपन्यासकार और लघु कथा लेखक षष्ठीपद चट्टोपाध्याय का निधन हो गया है। प्रसिद्ध पांडव गोयंडा यानी पांच जासूस श्रृंखला के वो निर्माता हैं। इसके अलावा चट्टोपाध्याय ने 1961 में दैनिक वासुमती में अपनी पहली सांस्कृतिक कृति कामाख्या भ्रमण यानी कामाख्या की यात्रा प्रकाशित। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2023 की थीम क्या है? आंसर है एम्ब्रेस इक्विटी। ठीक है, तो दोस्तों ये पॉइंट जो है नोट करिएगा। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, तो एम्ब्रेस इक्विटी जो है इसकी थीम है। दोस्तों इक्विटी को गले लगाओ, ये इसको हम थीम को बोल सकते हैं हिंदी में। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस हर साल 8 मार्च को ही मनाया जाता है। 1945 में संयुक्त राष्ट्र का चार्टर महिलाओं और पुरुषों के बीच समानता के सिद्धांत की पुष्टि करने वाला पहला अंतर्राष्ट्रीय समझौता बन गया था। इसके बाद 1975 में अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष के दौरान संयुक्त राष्ट्र ने अपना पहला ऑफिशियल अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया था। तो दोस्तों ये सभी पॉइंट आपको नोट करना है कि 8 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। इसकी थीम जरूर याद रखिएगा क्योंकि थीम जो है आपके एग्जाम में जरूर पूछी जाती है। दोस्तों आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में डिस्कस करेंगे महत्वपूर्ण ऐतिहासिक पुस्तकें और उनके लेखक। अकबरनामा किसने लिखी है दोस्तों? अबुल फजल ने। अष्टाध्यायी पाणिनि ने, इंडिका मैगस्थनीज ने, इंटरनल इंडिया इंदिरा गांधी ने, राजतरंगिणी कल्हण ने, स्पीड पोस्ट शोभा डे ने लिखी है, आईने ए अकबरी अबुल फजल ने और डिवाइन लाइफ शिवानंद ने लिखी है। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण पुस्तकें आप नोट करिएगा। चलिए अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। माणिक साहा किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? त्रिपुरा, नागालैंड, मिजोरम, मेघालय। तो जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। पीडीएफ डाउनलोड करना हो तो ऐप से कर सकते हैं, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। लेक्चर पसंद आया हो तो दोस्तों दो आप इसे लाइक करें और शेयर करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।